इन दोस्तों, आज जो हम प्रोडक्ट के बारे में देखते हैं, आपने देख ही लिया है patanjali का जो ये Nutrela कंपनी है, इनका weightgainer. तो इसके बारे में ज़रा देखते हैं कि ये आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए और इसमें क्या चीज़ है जो कि आपको हेल्प करेगी weight gain करने में। अब वो अच्छे तरीके से करेगी या बुरे तरीके से। दूसरा, इसके इंग्रेडिएंट क्या है, क्या वो वाकई में मतलब हेल्दी वे में weight gain होगा या नहीं होगा। और अगर आप होलिस्टिक पर्सन हो, मतलब आपको कुछ जंक चीज़ें नहीं चाहिए, चीनी वीनी ऐसी चीज़ खा के weight नहीं gain करना, तो देखते हैं कि आपके लिए सही है कि नहीं है। और देखो, जब भी कोई सप्लीमेंट लो तो सबसे पहले अपना डिसाइड होना चाहिए भाई मेरे को, अगर आप प्रोटीन लेने जाते हो तो पहले तो कोई प्रोटीन ऐसी बोलते थे कि आप प्रोटीन खाओ ज़्यादा, लेकिन आज के दौर में हम इतना भी हमें पता चल गया कि प्रोटीन कौन सा ज़्यादा खाना चाहिए। वे प्रोटीन खाएँ या आ, सोया प्रोटीन खाएँ या पी प्रोटीन खाएँ या ब्राउन राइस का प्रोटीन खाएँ। तो वैसी जो weightgainer अभी आप लेते हो तो आपको इंग्रेडिएंट देखना चाहिए कि कैसा है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो ये इसकी फ्रंट पैकेजिंग है। तो यहाँ पे है weight Nutrela weight gain protein with herbal extract. तो ये ऑब्वियस सी बात है, patanjali का प्रोडक्ट है, तो इसमें वो अपने हर्बल एक्सट्रैक्ट तो ज़रूर डालते ही हैं। तो इसमें 100 ग्राम, मतलब जो इसका 100 ग्राम अगर आप लोगे तो उसमें कितना आपको मैक्रोज मिलेगा, तो यहाँ पे कुछ ये लिखा हुआ है कि प्रोटीन आपको 20 ग्राम मिलेगा, फैट 8 ग्राम, कार्ब्स मिलेंगे 66.8 ग्राम और Natural herbs है इसमें 11 जड़ी बूटियाँ डली हुई है और एडिड Glutamine, ये ज़रा याद रखना कि Glutamine भी इसमें ऐड किया है, देखेंगे कितना ऐड किया है। और ये 100 ग्राम के में है, 100 ग्राम। तो इसमें जो calories बता रहा है कि 3834 calorie approx a day अगर आप इन इस सप्लीमेंट को इनकी तरीके से लोगे। ये 100 ग्राम में इतना calories नहीं मिलेगी, 3834 calories नहीं मिलेगी। वो बताएंगे कि कैसे ये ले सकते हैं इतनी calories. तो ये जो बॉक्स है 500 ग्राम का और ये बनाना फ्लेवर है, तो इन्होंने फ्लेवर भी रखे हैं। चलो दूसरी पैकेजिंग पे आते हैं, न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन देखते हैं। <clears throat> न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन तो हम देखते हैं और उसके बाद देखेंगे कि ये जो इसमें न्यूट्रिशन आ रहा है ये कहाँ से आ रहा है। तो इसमें सबसे बड़ी लाइन जो लगी हुई है अगर आप देख सकते हो तो ये विटामिन और Minerals की यहाँ पे लगी हुई है। तो जितने भी weightgainer होते हैं, जो कमर्शियल प्रोडक्ट्स आते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा भर भर के ये चीज़ें डली हुई होती है, Minerals और विटामिन्स डले हुए होते हैं, क्योंकि एक तरीके का कंप्लीट मील के तौर पे इसे डिज़ाइन किया जाता है कि अगर आप खाना ना खा रहे हो, 100 ग्राम ये खा लो तो आपको कंप्लीट न्यूट्रिशन मिल जाए। तो इसमें आपको ज़्यादातर विटामिन और Minerals सारे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे जो सर्विंग है अलग अलग लिखी हुई है, देखो 100 ग्राम है, 15 ग्राम, 30 ग्राम, 60 ग्राम, 90 ग्राम। तो अब देखते हैं 100 ग्राम, जो बेसिकली हमें 100 ग्राम लेनी पड़ती है। <clears throat> आप अपने calories के हिसाब से भी बढ़ा घटा सकते हो। तो 100 ग्राम के हिसाब से ही हम देखेंगे तो 100 ग्राम में 419 calories मिल रही है। जो एक weightgainer होते हैं उसमें इतनी होती है, 386 से लेकर 400 तक calories होती है, तो उसमें भी वही है। प्रोटीन 20 ग्राम सेम वही कमर्शियल जो प्रोडक्ट्स रहते हैं उन्हीं की तरह इसमें भी प्रोटीन इतना ही है। फैट 8 ग्राम है इसमें और सैचुरेटेड फैट 5 ग्राम, ये सारी यहाँ लिस्ट दी गई है। मेन चीज़ देखते हैं कि इसमें कार्ब्स कितने हैं वो बताया हुआ है sixty point sixty six point eight, लेकिन उसमें शुगर कितना ऐड है, वो कार्ब्स में शुगर भी तो ऐड है, वो शुगर कितना है सत्रह ग्राम, सत्रह ग्राम माने डेढ़ से दो चम्मच चीनी। फाइबर देखते हैं तो ग्यारह ग्राम फाइबर है, बाकी यहाँ पे सारे ये विटामिन और Minerals हैं। अब एल ग्लूटामाइन Glutamine सबसे लास्ट में दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट थ्री ग्राम, तो ये ज़ीरो पॉइंट थ्री ग्राम नहीं है, एम जी होगा, मिलीग्राम। तो तीन सौ मिलीग्राम के करीब इसमें Glutamine है, जो कि इससे बढ़िया आप खुद खरीद के अलग से Glutamine ले लो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये इतने Glutamine से कुछ ना हो रहा। तो अब देखते हैं ये जो इसमें प्रोटीन है, फैट है, कार्ब्स हैं और बाकी के ये विटामिन Minerals, ये तो खैर सिंथेटिक फॉर्म में होगा। तो ये मेन प्रोटीन, फैट, कार्ब्स ये कौन से सोर्स से आ रहे हैं, वाकई में ये थोड़ा होलिस्टिक है कि नहीं है, ये देखते हैं कि बाकी कंपनियों की तरह वही इंग्रेडिएंट यूज़ किए गए हैं। <clears throat> तो पहला इंग्रेडिएंट सबसे, ये तो सोचा ही नहीं था कि ये होगा। तो पहला इंग्रेडिएंट इसमें सोया प्रोटीन आइसोलेट है, तो जितने लड़के रहते हैं वो बचते ही हैं सोया प्रोटीन से तो। और दूसरा जो इसमें प्रोटीन का सोर्स है वो वे प्रोटीन है, कॉन्सेंट्रेट। और फिर कार्ब्स के सोर्स में आते हैं तो माल्टोडेक्सट्रिन, ये सबसे हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाला आ, एक तरीके का सप्लीमेंट या फूड बोल लो, तो ये सारे weightgainer में यही होता है डला हुआ। और उसके बाद शुगर है इसमें, anti caking agent, artificial flavouring substance बनाना वाला, क्योंकि बनाना फ्लेवर है। बाकी इसमें Minerals है डाले हुए हैं सिंथेटिक फॉर्म में, L glutamine zero point three percent, date powder है। तो ये Minerals और विटामिन इसमें भरे पड़े हुए हैं। और हर्बल्स की बात की जाए तो इसमें यहाँ हर्बल एक्सट्रैक्ट जो है वही है, रोज़ हिप एक्सट्रैक्ट पाउडर हो गया, शिटाके मशरूम एक्सट्रैक्ट हो गया, ये थोड़ी बहुत चीज़ें हैं। और यहाँ पे एलर्जिन इन्फॉर्मेशन दी गई है कि इस प्रोडक्ट में सोया और मिल्क है। तो अब इसमें बताया हुआ है फॉर बेस्ट रिजल्ट आप इसको एक से दो बार ले सकते हो दिन में, फुल क्रीम मिल्क के साथ ले सकते हो। एडिशन टू रेगुलर मील्स, माने जो आप रोज़ खाना खा रहे हो उस खाने को नहीं छोड़ना, उसके ऊपर इसको खाना है। और बेसिकली यही होता है कि आपको आ, जो calories अगर बढ़ानी है तो एडिशनल आपको लेना पड़ता है, इसको अपनी मील मत बनाना। तो इसमें तेरह विटामिन और बारह मिनरल इसमें बताए हुए हैं। अच्छा, इसमें थोड़ा बताया हुआ है कि आप कैसे ले सकते हैं, चिल्ड्रन के लिए, मैन के लिए। मैन के लिए देखते हैं, दो स्कूप हैं, मतलब एक स्कूप इसका तीस ग्राम का है। तो अगर आप सौ ग्राम की सर्विंग ले रहे हो तो आपको तीन स्कूप लेने पड़ेंगे। तो ये साठ ग्राम के दो स्कूप, दो बनाना और एक एक गिलास मिल्क। तो ये रफली आपको कितनी calories दे देगा, ये आपको ढाई सौ, चार सौ, छः से सात सौ calories दे देगा अगर आप ये मैन वाले जो यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है, इस रेशो में अगर खाते हो तो 500 600 से 700 calories आपको आराम से मिल जाएगी, जो कि weight gain करने के लिए अच्छा रहता है इतनी। मतलब ज़रूरी नहीं है कि आपको इसी तरीके से ही calories आप अपनी बढ़ा सकते हो, अलग तरीके भी हैं। मतलब आप अपना फूड जो खा रहे हो, जैसे आप तीन रोटी खा रहे हो वो पाँच रोटी कर दो या चार रोटी कर दो, तो ऐसे भी हो सकता है। इन्होंने इस प्रोडक्ट के साथ बताया आप ऐसे ले सकते हो। अगर आप एथलीट हो, क्योंकि आप calories ज़्यादा बर्न करोगे, खेलने कूदने जाते हो, तो एक स्कूप यहाँ पे एक्स्ट्रा कर दिया इन्होंने, नब्बे ग्राम हो गया। वीमेन और चिल्ड्रन के लिए भी यहाँ पे बताया हुआ है कि आप कैसे ले सकते हो। तो मेरे हिसाब से अगर आप इसको लेते हो, देखिए ये बेसिकली प्रोडक्ट बिल्कुल वैसे ही है जो कमर्शियल प्रोडक्ट्स आते हैं उन्हीं की तरह है। अब इसमें कुछ खास वो नहीं है कि भाई मैं भागते हुए जाऊँ इसको लेने के लिए, उल्टा इसमें सोया प्रोटीन आइसोलेट है, तो भाई मैं तो कभी इसको रिकमेंड किया मैं अपने लिए नहीं लूँगा। आपको अगर आपको अपना calorie इंटेक या आप चाहते हो कि अभी आप गेनिंग फेज़ करना चाहते हो एक दो महीने के लिए, तो आप डाल सकते हो, ऐसा कोई side effect इसमें होते नहीं है। यहाँ पे अच्छा, यहाँ पे जो इन्होंने weight gain की यहाँ पे एक वो दे रखी है, रेसिपी बता के दे रखी है calories लिख के। तो यहाँ पे patanjali का weight gain plus milk plus two banana, मैंने आपको बताया था 700 calories, तो ये रहा देखो तीसरे वाले में 700 calories है। ये दो स्कूप का होगा, इस एक स्कूप में 500 calories. तो आप ये एक स्कूप वाले के साथ भी चलोगे, 500 calories हर दिन बहुत होती है आपको gain करने के लिए। कोशिश करना कि आपका महीने में जो weight gain हो वो एक से डेढ़ किलो ही हो तो ज़्यादा बेहतर होता है, तो उसमें मसल मास अच्छा होता है, वरना फ़ैट एक्यूमुलेट होने लग जाएगा। तो ये था दोस्तों इस प्रोडक्ट का। अब इसके दाम देख लेते हैं, क्या पता दाम कम हो तो मैं भागता हुआ जाऊँ लेने के लिए। दाम है इसके पाँच सौ पचास रुपये आधा किलो का, माने एक किलो का डब्बा ये आपको पड़ेगा ग्यारह सौ का, जो कि कमर्शियल प्रोडक्ट भी इतने के ही आते हैं और उल्टा भी तो थोड़े सस्ते, मतलब इसी रेंज में आते हैं, हज़ार से ग्यारह सौ रुपये के बीच ही आते हैं। तो ये जो प्रोडक्ट है, मैं इतना बावला नहीं हूँ उस प्रोडक्ट के लिए, और अगर वाकई में gain गून करना है मेरे को तो मैं देखो एक चीज़ है समझदारी के साथ करूँगा। इसमें बेसिकली फार्मूला है क्या, आप ये देख लो ना, अगर आपको साठ ग्राम वाला हिसाब बन रहा है या सौ ग्राम आपको चार सौ उन्नीस calories इतनी लेनी है, तो आप ये देख लो कि चार ये सौ ग्राम में कितने कार्ब्स हैं इसमें, सिक्सटी सिक्स पॉइंट एट, तो माने समझ लो साठ ग्राम कार्ब्स। तो आप कोशिश करो साठ ग्राम कार्ब्स अपने फूड सोर्सेज से खाने की, या रोटी से तीन रोटी खा ली, या आ, केले केले खा लिए, कुछ फल खा लिए, तो उसमें भी आपको कार्ब्स मिल जाएंगे, ठीक है। शुगर आपको ऐसे कोई खाने की ज़रूरत है नहीं। प्रोटीन के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा, अगर आप नॉन vegetarian हो, एग ये चीज़ खा सकते हो, नहीं तो आप एक डिसेंट सा प्रोटीन सप्लीमेंट ले सकते हो, ज़्यादा बेहतर है इंस्टेड ऑफ this कि आप ये खाइए।
तो मैं रिकमेंड अपने लिए तो नहीं करूँगा, आप अपने गोल के हिसाब से देख सकते हैं। मैंने आपको बता दिया है कि इसमें कुछ ऐसा कोई ख़ास नहीं है, नॉर्मल weightgainer की तरह ही है ये। तो आप और weightgainer भी देख सकते हो जिनके अगर प्राइमरी जैसे अगर उसमें प्रोटीन का सोर्स सिर्फ वे प्रोटीन हो तो आप देख सकते हैं। बाकी की ये जो चीज़ें इंग्रेडिएंट में वो ये सेम ही रहेंगी, सब में सेम रहती हैं। बहुत कम सप्लीमेंट हैं जो एकदम नेचुरल बनाते हैं, और वो जो नेचुरल बनाते हैं थोड़े एक्सपेंसिव भी आते हैं। और ऐसा शायद एक माई प्रोटीन का है, तो उसका भी मैं review आपको बता दूंगा आगे। बाकी आप एक प्रोटीन सप्लीमेंट लो तो ज़्यादा बेहतर आएगा। तो दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करना और आगे बने रहना। धन्यवाद, जय हिंद।